आपको दिखाएंगे एक हमारे यहाँ पे नदी नालो में मिलने वाली एक सब्जी जिसका नाम है लिंगर्स तो गाइज और यहाँ पे एक सब्जी से भी आप लोगों को रूबरू कराएंगे उसका नाम है बलकू तो दोस्तों हमारे वीडियो में अंतक बने वे और आनब वीदियेगा तो जादा देजी ना करते हैं वीडियो को शुरूर चलिए तो गाइज यह सब्जी है बलकू जो मैं कह रहा था आप सबको यह समय मेरा जिगरी यार उठा रहा है राज भाई तो गाइज यह एक ऐसी सब्जी है गाइज जो की बहुत ही अच्छी है बहुत ही खाने में इतनी स्वादिश्ट क्याई देख सकते हैं बलकू देखिए किने प्यारा फ्यारा फूल भी आया इस वे तो गाइज जिस बात की मैं जिकर कर रहा था लिंगल की सब्जी वो है यह तो इस समय आ चुके है हम गन्होर जंगल टाइप के नाले में तो गाइज देखिए इतने लंबे-लंबे हमारी हाइट स है यहां पर छुदान पर है में उन्हें और नदी नालों के किनारे वैसे मिलता ही है और उसकी खाने के बहुंस अरहा है तो इतने लाभ है कि कई ही बताए में आपके हैं कि नदीनम आले की टार साउंतों का का कफ्या खनाव है तो इसलिए हमें संबल का आपने का है vind कि अबirs टोर्थे है sauce पूर्ण जी और दीख रहे हैं यहां सामने यह काफी पुरानिक पुर्णिक वैसे कि इसमें पानी है ना जाने किस कारण सुल गया है भी रहे है इसका रहे हैं पूर यह काफी यह एथिहासी बौड़ी है हमारी दादे-परदादो जो किछ समय की सब्सक्राइब कर देखिए कितनी जादी सब्जी लाली है फूरा दिनर अब चले हैं हम गर की ओर देखिये नीचे नीचे राज तिक-टक-टक करे चल रहा है कैषना कैफ की दरा लगता है अपनी आपके इसना कैफी समझ रहे है काफी मुश्कुराथ तो गाइज देखिए अ कि इतने मतलब की क्या ही बता इतने जाना परता है जाणी जारियों के बीच से तो अपनी एक गलती मतलव समझी सकते हैं आप जान को जोखिम में डाना तो गाइज यहां देखिए आप मेरी उंगली के सामने यह पत्तर है वैसे एसी रखा गया है पर मानो ऐसा लग रहा है शेर हो तो जब हमने जाना है इस रास्ते से आये थे हम इसी रास्ते से वापिस जाना है राज चला है लिंगर लेके तो साइट सोची सकते है आप एक गलती मतलब क्या ही बताएगा इस सीधा सीधा ओनीचे जाना 32 में से सोला डांतों गाइब है तो सोला का भी क्या करना कि खाना तो चबाया नहीं जाएगा यह बाते हैं कि आइ यह थे हैं जाAnton कि तो इसके बारे में कुछ राज बच्पन की सभी में देने सीधा वारे मिटा में बताएंगे तो बताएगा दीख सकते हैं आप ये लिंगल बच्पन पीकमी मिनसे बख्री लगर्य良वा करते थे यह हमारी फोरी तो ट Nine शारी मतलब हम काफी फ्रेंश सर्कल में बैठे होते थे उस लोग सोफ हम ऐसे बनाए को करते दो जाए तो शायद आप लोगों ने भी बनाए होंगे बहुत तो गाइज अब चले थे हम गर की और गर जाते जाते हमें रास्ते में मिले ये प्यारे प्यारे फूल तो गाइज आप सभी इन फूलों का अनंद लीजिए और बताईएगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर कैसे है ये फू ये बहुत देर बात इतली पे मैं गर पॉंच गया था और अब मैं सबजी दो रहा हूं अब मैं पटाफट से सबजी दो लेता हूं और उसके बाद कटिंग करते हैं सबजी की तो वीडियो का अनंद लेते रहिए गाइज मैंने सबजी फटाफट से काठ ली थी और अभी से सिस्टर बनाएंगे क्योंकि गाइज अब मुझे जाना है कहीं गुमने तो मैं तो बना नहीं सकता तो इसको बनाना गाई जो वैसी बना जाता है जैसे अदर सब्जी बनाते हम वैसी इसकी कोई खास रसे पी तो है नहीं तो वीडियो का अनंद लेते रहिए यह दिखिए गाईज किने प्यारे लग रहे है यह पहाड हर्याली भी बहुत जादा आगी है उंची उंचे पाड़ों के उपर बादर तो गाईज आज का वीडियो आप सब को कैसा लगा कॉमेंट सेक्शन में जरूर विताईएगा हमारे इसी तरह के दमदार वीडियो द झाल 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 झाल